गुड मॉर्निंग जी, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका अपने ALBELA KITCHEN में। चलिए देखिए मैं आज आपके लिए क्या बनाऊंगी। हमारे यहाँ इसको बेसन के चिल्ले बोलते हैं, लेकिन आप उसको बेसन के डोसे भी कह सकते हैं, वेज आमलेट भी कह सकते हैं, जो नाम देना चाहिए आप दे सकते हैं। ये हमने दो कप बेसन के ले लिए। ये सब्जियां जो लगेंगी, इनमें से जो सब्जियां आपको पसंद है वो डाल सकते हैं, नहीं तो कुछ और भी डाल सकते हैं इनके बजाय। ये अजवाइन डाल दी हमने आधा चम्मच, थोड़ा हींग डाल दिया और ये थोड़ा सा सौंफ धनिया का पाउडर। अब इसमें हमने प्याज डाल दिया और ये प्याज का ग्रीन पार्ट है। ये मैंने तीन प्याज लिए थे हरे वाले, और ये दो थी गाजर और एक थी शिमला मिर्च। ये तीन हरी मिर्च हैं और ये थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा। नमक स्वाद के अनुसार, जैसा आप खाते हैं उसके अनुसार डालना। ये थोड़ी सी लाल मिर्च, क्योंकि चटपटा अच्छा लगता है थोड़ा। इसको मिक्स करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लें ताकि फिर पानी डालने के बाद लम्स ना पड़े। वो एक गिलास पानी था, थोड़ा सा पानी डाला मैंने अभी, इसको मिक्स कर रही हूँ। फिर बाद में इसको थोड़ा मिक्स करने के बाद थोड़ा पानी और मिलाऊंगी। वो एक गिलास पानी इसमें डल गया था, अब आधा गिलास पानी मैंने और लिया। इसमें डेढ़ गिलास के करीब हमारा पानी लग जाएगा। अब इसको मिक्स कर देंगे और इसको दस मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे। ये देखिए अब गैस पर मैंने तवा रखा। अब तवा बताना दोस्तों मेरा आपको तवा कैसा लगा। ये मैं अभी लेकर आई हूँ, मेरा पहला तवा ख़राब हो गया था, वो गोल था। मैंने जैसे इस तवे को देखा मुझे बहुत अच्छा लगा, तो मैंने सोचा इसी को ले लेती हूँ। आप भी बताना आपको कैसा लगा। इस पर दो डोसे एक साथ बन जाएंगे। ये अब हमारा तवा हो गया है तैयार। ये हमारा बैटर भी तैयार हो गया। इस तरह का इसको गोल बनाना है। ये देखिए डेढ़ गिलास में से ये थोड़ा सा पानी बचा था, ये मैं इसमें डाल कर दिखाती हूँ आपको। ये देखिए एक चम्मच के करीब ये पानी बचा, बाकी डेढ़ गिलास के करीब ही पानी जाएगा इसमें। ये हमने इस पर एक चमचा भर के बैटर डाला। उसको फैलाने की भी ज़रूरत नहीं है, वो खुद ही फैल जाता है। बाकी कहीं से थोड़ा बहुत ठीक करना है तो वहाँ पे डाल सकते हैं, और नहीं तो ये बिल्कुल अपने आप ही फैल गया पूरा। अब इस पर थोड़ा सा हम चारों तरफ को किनारों के पे ऑयल डाल देंगे। आप अगर घी खाते हैं घी डालिए, रिफाइंड डालिए, जो मर्जी आपकी वो डाल सकते हैं। अब ये धीमी गैस पर इसको सेक लेंगे। अगर गैस को तेज़ कर देंगे तो फिर जल्दी हो जाएगा, लेकिन अंदर से कच्चा रहेगा, अच्छा नहीं लगेगा। इसलिए धीमी धीमी गैस पर इसको उलट पुलट करके अच्छे से सेक लेंगे दोनों तरफ से। ये देखिए उल्टी तरफ से भी कितना अच्छा सेक गया, थोड़ा सा कच्चा है ज़रा सा, इसको फिर और थोड़ी देर सेक लेंगे। अब हमने, मैं आपको चार डोसे बनाकर दिखाऊंगी इस पर। ये देखिए थोड़ा थोड़ा सा बैटर लेंगे और इस पर डालते रहेंगे।
दोस्तों, मेरी एक रिक्वेस्ट है आपसे, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो मेरी वीडियो को शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट्स करके बताना आपको मेरी वीडियो कैसी लग रही है, ताकि मैं और सुधार कर सकूँ अगर कोई कमी है तो। ये देखिए, अब हमारे चार डोसे या चिल्ले इस पर आ गए हैं। अब इनको भी थोड़ा सिम गैस पर ही सेकेंगे ताकि ये कच्चे ना रहे। सर्दी का मौसम है, सर्दी के मौसम में जितनी सब्ज़ियाँ खाई जाए तो अच्छी है। हरी सब्ज़ी आती हैं बहुत भरपूर मात्रा में। ये देखिए, और इसमें से जो आप सब्ज़ी डालना चाहिए डाल सकते हैं, जो हटाना चाहिए इसमें से हटा सकते हैं। उसकी जगह आप दूसरी सब्ज़ी को ये जो आपको पसंद है वो डाल सकते हैं। और ये ग्रीन प्याज जो मैं आपको दिखाया था वो मेरे गार्डन का ही है। मैं एक दिन आपको अपने गार्डन की सैर कराई थी, तो ये मैं वहाँ से ही लेकर आई। ये अब ये देखिए, एक बार दूसरी तरफ से हो गया तैयार। अब ये पलट दिया हमने। अब इधर इसको भी, ये दो लास्ट में किए थे तो इनको थोड़ा और सीखने देंगे उनको थोड़ा। अभी हम हल्का सा ऑयल लगा लेंगे, हल्का हल्का सा ही, बिल्कुल ज़रा सा ही, ज़्यादा नहीं। ये बिल्कुल हल्का हल्का सा चारों तरफ लगा देंगे ताकि वो और अच्छा से करारे हो जाए। और ये आपको अगर आप दही के साथ खाना चाहते हैं दही के साथ खा सकते हैं, सॉस के साथ खा सकते हैं, जिसके साथ आपको अच्छा लगे उसके साथ आप खा सकते हैं। और ये हमने सुबह नाश्ते के टाइम में बनाए हैं, ब्रेकफास्ट में अच्छे रहते हैं क्योंकि हेल्थी होता है। ये देखिए, मेरी है टमाटर की चटनी, जो सासू माँ की रेसिपी में मैंने डाली थी। आप भी बनाकर देखना, बड़ा ही स्वादिष्ट चटनी है। ये देखिए, अब हमारे हो गए हैं चिल्ले तैयार। आइए खाइए आप।